हाई दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्ट डॉक्टर सुमित हमारी जो कंपनी सुप्री अगलो ब्लैक्सिम कंपनी वो देश दो दिनकी परक्षप प्रवाती है देश के लगलग सीडीज में दिली में रेगलर पहले दिन हम इंडिया के बारे में बदाते हैं कि क्या लाइसेंस अचे यह कैसे आप अपने एक्सपोर्ट को पढ़ा सकते हैं और एक डिजिटल प्रोग्राम देते हैं ताकि आप किसी दलाल के पास आपको ना जाना पड़े आप अपने लैप्टॉप पे उसको इंस्टॉल करें और अपने खुद ही लाइसेंस अपलाई करें ओनलाइन औ और गुस्ट्रॉण तरीके बताते हैं जिससे आप बायर के बारे में पता लगा सकते हैं बायर असलिय है नकली है या बायर कितना आपको पेमेंट टैम पे ने ये सारी चीज है उन्स्ट्रॉंग तरीकों से हम आपको प्ता चल जाएगा, दूसरे दिन हम उस देश कंशन के कैसे करना है, ब्रेटन में कैसे करना है, फ्रांज में कैसे करना है, साओधियर में कैसे करना है, दुबई में कैसे करना है, न्यूजलेंड में कैसे करना है, आस्ट्रिलिया में कैसे करना है, यह सारी की हम साइक इंडे को आपको बताते हैं, दोस्तो, आज मैं आपको बता रहा में हमारे contact बढ़ाने में अपने business को आगे बढ़ाने में दोस्तों फीजी की जो राजधानी है वो है सूवा जो currency है फीजियन डॉलर है language जो है हिंदी भी है English है बोवा है फीजियन है French है तो दोस्तों कोई डियास रहते हैं तो हिंदी वहां काफी बोली जाती है दोस्तों मौरिशेस की तरह ही है यहां पे भी यहां पे क्या चीज़ एक्सपोर्ट कर सकते हैं दोस्तों क्योंकि यह आइलेंड है जब भी वही भी आइलेंड होता है को टाप होता है तो सारी इंपोर्ट चीज़े करता है यह हम काफी चीज़ एक्सपोर्ट करते हैं सारी सब फीजी में चीनी काफी उतपागन होता है तो अगर आप चाहते है अगर इंडिया में चीनी के भाव ज्यादा है तो आप फीजी से चीनी लेके डबबन करके पैक करके अपनी लेबल लगा और येरप में भी आप बेज सकते हैं काफी मुनाफिक के साथ दोस्तों दोस्तों सोना एक्सपोर्ट होता है जो पन्ना है वो एक्सपोर्ट होता है हीर एक्सपोर्ट होता है जोलरी में जो काम आता है वो एक्सपोर्ट होता है मसाले एक्सपोर्ट होते है, टिबबबन मीट एक्सपोर्ट होता है, टिबबबन सीफूड एक्सपोर्ट होता है, बहुत साई चीज़ एक्सपोर्ट होते हैं दोस्तो, मैं कुछ सीपोर्ट के नाम बताता हूँ जहां पे आप बहुत कम पैसे में एक्सपोर्ट कर सकते हैं द 809 कोड लगाएंगे आप दोस्तों कुछ मैं आपको एयरपोर्ट के नाम बता रहा हूं जब आप सबजियां और दोस्तों फूट्स बेजते हैं तो आप डीप फ्रीजर में बेजते हैं इसलिए दोस्तों मैंने आपको इचीज़ बताई एयरपोर्ट से नाव सूरी इंट्रनेशनल एयरपोर्ट से मार्किट है नावदी में वोलसल मार्किट है जहां आप अपने लाइजनिंग बढ़ा सकते हैं बिजनस में से बास कर सकते हैं उनको विजिटिंग कार्ड दे सकते हैं और प्रेजनिशन दे सकते हैं कि क्या चीज आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं दोस्तों बहुत से ज chilling कोॉछनल का समान एकसपोर्ट होता है खाने का तेल एकसपोर्ट होता है तो दोस्तों हमारा चैनल की understood लाइक कि है subscribe कीजिए comment box में comment लिए share कीजिए कोई भी आपको पूछना हो कुछ बात पूछने है तो बेजी जग हमारे को phone मुझसे phone पे बात कीजिए direct जो screen पे number flash हो रहे हैं दोस्तों तो दोस्तों हमारे दो दिन की workshop में आगर आपको आना है और attend करना है बिलकुल amazing है free of course हम आपको digital software देंगे आपको कहीं पर भी जाने की जुर्द नहीं है आप online साथ license apply कर सकते हैं इंडिया के भी international के भी आपका समान देशते हैं आपका समान कहां पहुचा ट्रेकिंग के भी सुधा हमारी license में हमारे software में है digital program में है तो दोस्तों thank you very much हमारे पहले जो पहले वीडियोस है previous वीडियोस उनको जरूर देखे दोस्तों इंडिया में अमेरिका में कैसे एक्सपोर्ट होता है कैड़ा में कैसे एक्सपोर्ट होता है यूर्प में कैसे एक्सपोर्ट होता है लंदन फ्रांस ब्रिटिन जर्मनी रशिया तुर्की ओमान साथी रभी दूबाई ऑस्ट्रेलिया न्यूजिलैंड कैनेड़ा में कैसे आफ्रीका के देशों में कैसे एक्सपोर्टेब बॉर्ड करता है दोस्तों ये सारी जिल्म में बतार किया है अब आज च्न को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए शेयर कीजिए कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट लिखिया अपनी सीट बुक कर आईए कोई भी आपको प्रब्लम्स आ रही हो तो मुस्से डायक्ट टॉल करके आप मुस्से डायक्ट करके बाद